इस बस्तू एमने सर्जन तरफ लई जाएज। सन्मान शुम अबुजुई ए पिलो प्रसंग व्यक्त करे छे मुंबई नी धारसा बन। पन इटलेज कदा चेमने कजड़ेला मानी दिकरी गुलाबने कांटा आ नाटको मां स्त्रीनिल जे सन्मान करे छे एना पाया मां एमना मनमा रहली स्त्रीयोफत्यनी जे मुख्य भावन आदर मी ए व्यक्त करी छे हमने पिला मा जे अभद्र चेश्टा जे उठीने गुस्ता मा चाला गया छे पन एनू सर्जन मा मानी दिकरी एक विश्या एनने परणवा आयो लो जे विश्या नी दिकरी छे एनने परणवा एक सभ्य समाज नो उन एनी पर बहुज मोटो उपक पर बार करूँचे उँँ समाज नी इंडिरेक्टली एकलूज केशे के भाई प्रेम मगर अमारी पासे पन लोको आवेशे तुम मोटाई बतावा अमारी दिकरी लेजे तो ने प्रेम होई तो लेजे आ बात एमने केटला वर्षो पेला करी के तो रहेवा देव मारे दिकर अमारी दिकरी आम नाटक कार तरीके ओलखावानो प्रायत्न करिया त्यारे साहे तेमनी स्पष्ट नाट्य विभावनाने कारणे सर्जक एक एले सजाक सर्जक अने मेधावी विवेचक बेवरीते अतियंत सू प्रते श्ठित बनी रहे छे स्वतंत्र विचारक नव निर्माणनी परयोग लक्षी द्रश्टी धरावनार मौलीकता सबर सर्जक तरीके तेमना नाटको द्वारा सहेब आपनी समक्ष मन्चू पर आटला बधा नाटको लईने जारे आवे छे त्यारे स्पष्ट करिया पे छे कि ए सर्जक शू छे तन सहेब एनना पूरोगा मी समकालीन के त्यार पच्छी ना नाटक कारो करता आगल रहा छे क्यारेक कटाक्ष के बवधिक बाचा आता नाट्य प्रहा थम्भावता पन अनुभवाई एवास तानो पन छे पन मुईन मानू छू के एमनी मारमी कटाक्ष दवारा जे केवा ये त्यार पच्छी ना जन्रेश्टन ना लेखो कोई पन पोता नी रिते स्वीकारी छे मुँ रगुई उर्भईने पने हमा गणू छे परन्तु नाटक नू नकर साउष्ठव बजवनीने सहज पन सहज प्रभाहित नाटक मा वप्राह ए रिते राखे छे एकां किनो प्र अशा ए रिते करक असर करेली होई छे एक पन वधारानो शब्द एकां कि मां असर ही अचे आबार अधर्णिय विश्णु भाई साथी वक्ता मित्रो ने आप सव वडी लोने मित्रो चिल्ला वक्ता तरीके आजमने गणी निराद छे आम तो छिल्ला वक्ता दे समय मले तो पन श्रोताओं ने श्रीराडानी वहली साथ ढ़ती होई एटले जवानी उतावल पन थोड़ी होई एनिवे आज ये तो आपड़ी पासे प्रमाण मा उतावले जनारा लोको पन वोचा हाश्यम मानिये इटली बजी सरस्वातो थाई पिश्णु भाई थी माडी ने कपिल देवे जुदी रिते रजुआत करी त्यां सुधियाने दुरुस्ती बेने आखो ये समय आपड़ी सामे रजु कर्यों इटली इभूमी का उपर जनती दलाले वारताओं ने नवल कथा लख्या चे येमने मैं उल्लेक कर्यों शेहर नी शेरी नो पग दिवानी पछीते थी येमना लेखो येमना निबंदो थोड़ा रेखा चित्रों किटली कवारताओं नी शरुआत ये लखाणों में छे अन्ने येना विशे थोड़ीक जुदी वात पण निराते करी शकाए प्रजा जीवननी साथे ये किटला मली गए लाहता अन्ने प्रजा जीवनने ये केवी रिते भीतरमा अनुभवता ये अनुभवों केवी रिते येमने आगळू पर काम लागे छे ये वधीज वस्तु आमाँ छे पण उमाशंकर पण दलालने सहेब कहता येमना पध्य पको बार पड़या उमाशंकर ना पध्यनाटकों तेरे ये राह जोता था के सहेब शू कहेछे सहेब नो शो प्रतिभावर शे ये वी अमनी नौच छे के येनी राह जोता था सहेब जनती दलालना प्रतिभावनी ये राह जोता था प्राचीनाने महाप्रस्तानना दलाल ने सामान्य मानस हो जे पछी सहीत्य नी दुनिया में इटला नर आया हो ए लोको पन एक समय हतो ओगणी सो एशी पंचाशी सुधी नो कि ये लोको दलाल ने जनती दलाल नू नाम आवे एटले बेवस्तू थी ओड़ता एक सोई नू नाकू अने बीजी आगेर पेले गेर वारता तम जुओ का मुक लेखकोनी एक ओड़कवाई छे इश्वर पेटली करे एटले क्या लोहिनी सगाई अने जनम टीप पन्नालाल एटले वात्रक ने काठे अने मलेला जीव मानवीनी भवाईक पड़ एक आवे तो वात्रक ने काठे तरत आम बदानी सुरेश जोशी एटले थीगड़ू वारता अने मुर्णाल कावे एम एम जनती दलाल एटले सोई नू नाकू अने आगेर पेले गेर लिखक आदलाल इकला अजाइण नोत आसे समय मा। दलाल इतला आजाइण नोत आयो समय मा, जोसके ये जमानोत आजाइण से उलागो स्गय वाय। पड sinking डकली से वलागों आसे आजओंатив मोथ्यां। एमना ख़वा मजबूत था ताने वाद तो आवी बराबर अडिकम था थी जीले वा लेखक छे दले कि एमनी वाजना एमनी कृतियों एक कृतियों नी टेक्स्ट ये एना बराबर जीले वी छे एक तरफ एमना नाटकोनी पन चिंता एटली वधी टीका थाई छे आजे पन सवारे मने एक आपड़ा बहु जानी ता सारा वार्ताकार अंग्रे जीवां चे छे अमने एम कई हुके एमना एक आंक्यों ने तो बदू ठीक छे एमनी थोड़ी वार्ता हो सारी है आजे पने विदग्ध मानस मोटा वार्ताकार आपणने ओ अभिप्राय आपता होए अने एनी सामे दिरुबई ठाकर वगेराना अभिप्रायों आपने जोई है प्रतिभाव मुल्यांकनों जोई है तो यह मुल्यांकनों पोजेटिव होए वार्ता विशे पन कंती पटेल जिवाना लेख मा एक तरफ आधुनिकता नीवाज शरू थाए छे ना प्याला हम तो दलाल सहिप आवे छे पन कंती पटेल जिवा मानस एना संदर्भो लईने टीका करता हो है कि आब अधी वार्ताओं मा प्रतिती जनकता ओछी छे त्यां सुधी के जग मोहने शुजोव एम पन प्रतिती करतानो प्रश्ण एमने लागतो हो है अने आगेर पेले गेर मा सभीता अब दू गर आपी देने चावी आपीने जतारेवानो निर्णे करे छे अध्वा गाधी तोप जेवी वार्ता ने जैन पाठक जेवा मर्म शिल कवी सम्वेदन शिल मर्म मार्मिक कवी ईम केता हुए के एक टूच को छे जना लंबा वेलो ंथी वीजू कसू नथी यने वीजू मान सहनी सावे अईम लगतो है के गाधी तोप गाधी केता आहिंसा अने तोप केता हिंसा य बनने ने एक साथे जक्स्टा पॉज करी ने वार्ता माँ जेरी ते वेंग्यार्थ प आपने केवानू प्राप्त था हैं। यह नी बे नवल कथाओ, धीमू औन विभा औन पादर ना तीरत। बन्ने नवल कथाओ विशे बहु विघते वाद थाई शकें। अन आपने त्या प्रमाण मा घणी वाद थाई। पन इन नवल कथाओ मा जता पहला ने वारताओ मा प्रवेश्ता पहला। अजु एक बे वाद दलाल विशे करवी जोईये। अने ते यह छे के इस समय गाळों दलाल ओगणी 109 मा जन्मे आने इस लेखन शरू करें छेनी वच्चे ना समय गाळामा बे विश्वयुद्धो यहमने जोया अनुभवया बे विश्वयुद्धो नी वच्चे यहमनु घडतर थाई। अने यहमनी अब अधी कृतियों मा एक मुख्य सुत्र होय। सम्वेदननु सुत्र तो खरू। पड़ विचारनु एक सुत्र होय। तो ते सुत्र यह छे कि मानस खोवायों छे। इने मानस्तनी शोध चाले छे, दलालनी कृतियों मा अवा एक मानस्तनी शोध आपण ने देखाए, खासकरीने इमनी दीर्ग गध्य कृतियों मा एक मानस्तनी शोध चाले छे, बिजी वस्तुए के छे के दलालनी माने छे अनुभवे छे लखे छे के सम्वेदन पढ़ खरू अने बुद्धी पन खरी तो बुद्धी अने सम्वेदन बुद्धी अने लागणी पड़े यूं कहे छे के आप बन्ने बुद्धी अने सम्वेदन बे मली ने ये बन्ने जे सम्रस्थाइत्यारे चेतना बने छे अने इतले हम कहे छे के लेखक आँ चेतना ने आलेख तो हई चैंग हैं अब बननेनु संतूलन करवानु चैंग ये बननेनु संतूलन's ये पोटेक अली रुतियोमा करी चैंग मेले अवो चैंग है तो गढ़ेता आपडान ने देखा चैंग मेले संतूलन बेड़ाबर करी चैंग चे अमने वधरे गढ़नारों समय पड़े छे ये सामाजीक परीबड़ो राजकिय परीबड़ो तो खरा जे अमने आंदो लनों मा भाग ली दो जैलवास वेठो ये बदी वस्तु ओ पड़े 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 ये मनी साथे ना एवकत ना वारता कारो ये पड़े अमने अमर्थ बहु ना उलेखना करिये तो पण सुंद्रम चे उमाशंकर चे पन्नालाल चे मढ़िया चे बकुलेश चे जैन्द खत्री अने जैनती दलाल अपड़ा बदाज विवेचे को ये वारताना संदर्भ मा जेमने पहु गंबिर ताथी विवेचन करियू छे ये बदाज लिखा को विवेचे को नू एम कहू छे कि बे संदर्भो आपणी आवे का धुमके तू सुदि धुमके तू पछी वारता आगल चाले चे तो ये प येमा जे स्तित्यंतर आवे चे शिफ्टिंग आवे चे ये दलालाना जेंद खत्री थी आवे चे मने बन्यनी तूलना करता एक प्रश्ण आवास्तो तो त्यारे खास थवे चे के दलालनी वारता हो करता मने जेंद खत्री नी वारता होनु गद्य येमा धमा चक्डी न मले अमने एक जातनी शान्ती, पड़ जेने तमे एक वीधी नाखेवी, ठंडी शान्ती, ये तमने देखाए, मानसों नी अंदर पड़ी गयो लो एक सौपो, सौपो पड़ी गयो छे, एक सन्नाटों छे जीवन नो, इस सन्नाट आने एमने कि वा गद्य मा मूख्यू छे, कि वा वारताने शिफ्टिंग मला छे, एक खत्री मा मला छे, जन्ती दलालनी वारताओमा जे शिफ्टिंग मला छे, स्तित्य अंतर मला छे, गुजराती वारता पड़कू बड़ले छे, गुजराती वारता वळू बडले छे, ए जन्ती दलालनमा बडले छे, ए मानस शास्त्रिय स पात्रों नी मना स्थितीने तपास्वी, मनोगटनाओनू आलेखन करवू। येमनी अब दीज वारताओ, थोडिक वारताओना नाम अपनेले येन येमना वारतासंग्रहोनो उल्लेक करिये। कि उत्तरा येमनो पहलो वारतासंग्रह चे। अने छेक अडखे पडखे सुधी आविये, युधिस्टीर सुधी आविये, ओगणी सोडशट सुधी, अने वच्चे येमना वारतासंग्रहो मा थी गालेली वारताओ, इशत नामे संग्रह थयो, येनी वारताओ जो आपने लईये, तो येमनी वारताओ ना थोड़ा बेभा पड़ी जता देखा शे तमने, कि प्रारंबनी जे वारताओ छे, जे उत्तरा आने कथरोट मा गंगा आने वारतासंग्रहो आपने जो ये, तो आपने लाक्षे कि ए वारतामा ए समवेदनने समाजनी साथे कसी जुए छे, सामाजिक प्रश्णों, पात्राणी वयक्तिक संदर्भलाईने, ये एने कसोटिये चड़ावता देखा शे, अने येना पछी जे वारताओ आवी, ओगणिसो पचास पछी एटे को ओगणिसो ने चप्पन ना गाला मा, ओगणिसो चप्पन थी चोसट सुधी ना गाला मा, येमना जे वारतासंग्रहो आवे, आगेर, प इतर प्रवेश करे छे, बारनी समस्या खरी, सामाजिक, अउटुमिक संदर्भ खरो, पड़ेमा थिये व्यक्तिनी अंदर उतरे छे वारताओ, येले पेला मा, संवेदनने समादनी भूमिका ये कसी जोगानू छे, अई सामाजिक परिस्तितिने वयक्तिक संवेदनानी भू भूमिका उपर ये कसी जोगे छे, ये भूमिका येमनी वारताओनी तपास करिये तो अपनने थोडिक वदारे मजा पड़े हैं, जमके येमनी बहु जानिती वारता जेनों आपने उल्लेक करें, ये वारता आजे पड़ आपने इटली प्रस्तूत लागे, लेखक, जेने अपने मोटो लेखक कहिए छे, ए समय संदर्ब बदलावा छता, जीवनना मुल्योना संदर्ब मा केवी रिते टकी रहे छे, अथवा तो जीवननी समस्याओ कदाच परिश्तितियों बदलाती अशें, पर जीवननी समस्याओ तो एनी एज रहे छें, आपने लागे, आगेर पेलेगेर नी सभीता, एने पुलिन साथे आम तो प्रेम लगना करिऊ छे, दिकरो विक्रम जन्मयों छे, दस वर्षनू दामपत्य जीवन छे, सुखी छे, कोई प्रश्ना न थी, पड़ पती मनिशा नामनी विवतिना प्रेम मां छे, एनी खबर पड़ता, पनने वच्च यह सेत्तनाव थाए छे, लोको जुदा रेवानू नक्की करे छे, पती सभीता ने गहर आपे छे, गहरेना आपे छे, दिकरा ने पूछे छे, कि तू कोनी जोड़े रही छेम, यह दिकरो एम के छे, सभीता ने टे मम्मी ने बाने के छे, कि तारी साथे रहूं तो पपा न पपा ने पूछे छे, कि तमारी साथे रहूं तो मम्मी ना त्या जाई शेकूं, तो पपा ने बाने पूछे छे, कि तमारी साथे रहूं तो मम्मी ना त्या जाई शेकूं, तो पपा यह दिकरो चुक्कस, तु जाई शेके, अने आजे आपने हिवा कुटूम्बो पन जो येचिये अई अने परदेश मां आपणा गुजर्याती कुटूम्बो, कि जा पति-पत्नी जुदा रहता होए, अने पति दर शनी वारे बालकने मम्मी पासे मुख्या आवे, अने सोम वारे मम्मी बालकने पति ना त्या छोड़ी आवे निबनने जुदा रहता होए. तो ये संदर्व आजे पन छे, अहीं पन छे, विदेश्मा पन छे, पड़ वारतानों विशे ये न थी, वारतानों विशे ये तो जरा जुदों छे, आतो एक वस्तू थाई, क्या हम थहुएं, पड़ सवीताने अचानक आम तो वगार करवा माटे, वाड की आम बदू नाख अचंची न तयार चेनाम वगार नाखवान हो चे, अनि उन्हें वीचार आवेजा, कि पोटे आग करू छे ति बराबर करू छे म, अनि तरत पछी ये नहीं एक बीजी सेल्फ, पोटारी राधवेज और चें신त पो जाजा, ये ऊन्हें पूछें चेंची कि त्यशू ईटले चौकी जाए एन रजु करवा तरह तो गणु बता वां आवे लूकए घणा दिवस विचार है छे वारे वारे लिवे जी जात आवी ने कहे दरपन सामे थी तु आम कर आम कर ये तैयार करे छे वारता हम इंट ली न थी दिकदर छे में उमेरे लिवस्थ वारताओ पर पर सारू लागे छा पन ने भूमी का एमा छे हैं खाण के कोई पन आवो निर्णे करता पेला ने क्या जवानू छे एने खब न थी एनी पासे एउन न थी कि माबापनू गर तयार छेने जवानी छे उत छे नहीं अने चता सभीता एक शणे निर्णे करें छे में कि आ चावी ये एमज रेवा देईने जाने पेली सुटकेस लेईने दादर उतरती बतावी होई और वारता एरीते पूरी करी होई वारता छे नेते आखो मानस रजू नफी करती वारता मानस नो अन्ष्ट रजू करे छे और अन्ष्ट नी बवव मजा होई छे आखा मानस हो तो आपनन वागता होये चे बहुँ. इले वार्ता मा जै अन्ष आवाचनद यह अन्श आवाच ए निले बहुँ मज़े होये। ऐले अन्ष होये. आम तो आपनी बाजू मा बठेली दरेक व्यक्ति वार्ता चे यह, अन्दे वाध करे तो नावल कबहे हो है। तो जे सहज ता मने तो यह लागियु छे के मा कशु ओल आफे सडन नथी बनतू बदू प्रतीती करचे ने वार्ता नो प्रभाव आजे पन मने तो यह वो बरता है ने यह मनने संतोष था है मने अंगतरीते संतोष था है के हाश सविताया निर्णए करयो है इतला माटे यह वार्ता दिन सुधी बराबर याज चे पन टपू बई रातड़िया नी वाद जेनू प्रभजन साब्ला जे के जे वस्तू यह आखी वस्तू बराबर याद रही जाए इतले पचि बदा पत्रकारो यहने पुछी-पुछी ने लखी लेवा मागे बदू कोण साब्ला यह यह बदा ने लखावे ने दरेक ने इकद लखावे जुदू क्या थी लखावे पड़े लोगों के तू जुदू लखाव अने जेम जेम पेलो पेली व्यक्ती बोलती होय प्रभजन करती होया ने यहना प्रभजन मा जे जे वस्तू आवती होया न पत्रकार जन्ती दलाल जे अनुभव विश्व चे एमने जे खटाक्ष करो चे पत्रकार जगाताने आखबार जगातू पर ए वारता में एमने करो चे पन एमने एक वारता चे जग मोहने शुजोऊ आँखनो रेटीना बगड़यो चे अने अवे देखी नथी शकाये उए अने डोक्टर ना घरे थी डोक्टर नी सलाहले ने पाचो आवेचे इतली जग्षणों मा वारता पूरी करेली चे ये वारता निख्षण पकडवी एमजे आपन कहिए चिए इवारता निख्षण एमणे बराब्बर आघेर पेले गेर मा पन पकड़ी चे अन्ने आमा पन वारता निक्षन पकड़ी छे, टुकी वारता मां समय संकलना, समयनु मैनेजमेंट जनती बाई बहुँ सरस्रीते करे छे, नाना ना गटना प्रसंगों ले छे, पन गटना प्रसंगों नो भार न थी, एटले गुजर्याती वारता गटना केंद्र मां थी दिमेदी में निकड गटना ना विकेंद्री करण तरफ जती आपन ने देखाए, गटना मां थी थोड़ी मुक्त थाए, गटना ना भार मां थी मुक्त थाए, ये जनती दलालनू अरपण छे, बारता मां पात्रों नू मनोविग्णान रजु करवू ये कई, एमने एकलाइज कर्यू छे हू न पात्रों पोतानी जे वाद करेशे, ये बे पात्रों जे पोतानी वाद करेशे, तो एनी नजीक जोवानू मन थाए, पन लगननो संदर्व आपण जोईए, तो लगननो, ए वाद तो पशी करवीचे, पन वारतानी वच्चे आविएटे उल्लेक करीलू, कि एना करता तो, आम तोलना नी दुरुष्टिये कहूं छू के, पनालाल पटेल नी साचा श्रम्णा जोईए, अपड़े, एक लगू नवल तरीके जोईए, लाभीटू की वारता तरीके पन जोईए, तो एमा जे मनोविग्णानी संदर्व, एटले का मनोविग्णान, एमा जे मानसनी मनो घटना छे पिला पात्र नी, मथूर नी, मथूर नू जे दोलायमान चित्त ने शू बने छे, याखू किटली सरस्रीते अमने आले खेलू छे, एक उचू बने लोले खक, पड़ समादनी विद्यापीठ मा बने लोले खक, इबुमी का धिमू मा बनती नथी, उची बने छे पड़े पशी बात करूँ सहे, तो जग मोहन दवाखाने जाई छे ने डॉक्टर, यहने जे संदर्ब कहे छे बदु जोई ने, पशी एक अच शक्यता बतावे छे के, आखनू आप्रकानू दर्द हो, यहने कई बहु उपाई ना थी हम, पड़े ने जीवन ने बनी जोवाना संदर्ब मा जपानीज वार्ताकार्नी वार्तानो उल्लेक करे छे, अन्ने दलाले ये वार्तानो खाशो संदर बंदर लीधो छे, यह कोईक ने आगंतूक लागयो, कोईक ने हम लागयो के दलाले सिवाई पन वाद करी छे क्या होत, पन ये संदर्ब थी, आ वारता ने एटलू नुकसान ना थी थयुए हूँ आपडने लागे। मने पर्टिकुलरे वू लागे। ये वारता थी एक स्तर उमेर आयु है। वारता ने एक पची घरे पाचो फरे छे। रस्ता ने वर्णन आवे छे बदू साइकल नी गंटड़ी विजा आवा जो। ये बदू दलाले सरसरी ते गोठ्विय। चेने हमां थी संकुलता भी था है। ये परिवर्तन था है। पात्रन मा जे परिवर्तन आवे। ये दोगे बदू साधे मने वार्ता ने पूरी करेली छे। ये मनी क्यलिक वार्ता हो। पितापुत्र ना संदरवे संबंधों संदरवें छे। जाड़ डाल अने मालो ए वार्ता, संब्डी वारता अथवा ए हूँ औने हूँ ए ए वारता छे ते ए हूँ औने हूँ ए वारता प्रमाण मां आलों को जे अगरी वारता कहे चे एमानी एक वारता छे कि इतला बता संदर वो वारे वारे बडलाया करे कि कयो शब्दवा परिये स्वस्त भावक के वो शब्दवा परिये के सामाजी के वो शब्दवा परिये सहरुदवा परिये तो सहरुदवा भावक कदा टकिशक है हमा ए फरी फरी ने वांची ने हमा थी कशु काड़वा मत है पड़ बिजो भावा को ए एने छोड़ी दे एने एमला के कामा कशु बंतू नथी वाद तो एचे के पीता पुत्र ने बंतू नथी पीता हाया तता त्यारे बनने वच्चे नू डिश्टन्स चे अने पीता नू अवसान थाई उस मशाने जही नाव्यों चे अने पछी एना पोतेज पेलू पंच्यू पेरेचे जनोई धारन करीचे पींट सारेचे दिवो करेचे किर्तन करेचे अने पछी हम लागेचे का ओ हूँ मुझे पीता हूँ जाने अवे एज बनी जाओ छे वाँ उस्टनस ना बे सोनेट आ वारता मात्ती वख़त है मने सोनेट वारम वार अने ए सोनेटों अने मधद करिया वारता समझवा महैं कहुत चाले हैं। पछी दिकरों केवी रिते बापने पोतानी अन्दर अनुभवrices चे महीं और एका कार्ताणों अनुभवर करें पर जाड डालाने माळो वारता महीं युक बनतू न थी ड़ाड डालाने माळो वारता अमा तो दिकरो अने वाउ बापुजी साथे नव बनवाती घर छोडी गएला अवे पाचा आव्या छे गरमा सावकी माँ पण छे अने चाहरे अवेस स्तीर रीते बदू समझी विचारीने जिव्वा मागे छे पड़े बनी शक्तु न थी अने आखी वस्तुने लिखके प्र अपने त्या जे पचिती घणू आव्यू ए दलालनी वारताओं मा आरीते प्रवेश रहे छे वावा जोडानो समय छे डाल उपर मालो छे वावा जोडामा जूले छे पड़ू पड़ू थाए छे पिलालोको भारी मा थियाने जोही रहे छे तो आब अधा संदर्भो पात् पेल जड़तो न थियें मनुष्य आब अधी नियती लही ने आवे होए छे एटले एक संदर्भ एवो छे के इमनी कोई एक वारता मा गरूर जे मा कहे छे ते वारतानू नाम मने एक दम्याद ना ख्या होतू या मुकम करोती वारता मा एवस्तु बने छे के सुथार अने व पड़ी जाए छेने पची सुथार अने के वी ने ते प्राप्त करवीतो घरूर अनुचु के ए विशय लही ने इंदू पुवारे होँ पशलो छे एव एक लाबू नाटक हैं बहु लाबू पले लखेलू अने एमा पड़े संदर्भ जरा जुदी ने ते एमा राजकुम परीनों संदर्भ करता भी जो संदर्भ थोड़ोग छे अने पेलों के छे के वुँ विश्णू नाथी पिला लोको विश्णू मानी ने एनी पास से आवे छे तो के नहीं हुँ पशलो छूपन कोई स्विकारतू नाथी बदा लोको एनी बक्ती करवा लागे छे अना ही प आपे छे ने पशी ये लोको नजीक आवे छे बदू बने छे करू पड़ पशी राजाना संदर्भ में मदद करवानी आवे छे त्यारे ये कही अमा सफ़ड थाई शक्तो न थी है इटले वारता ये निर्देश करे छे कि इश्वरत्व शू छे ने मनुष्वरत्व शू आपन करवानी चे ये अने एने स्विकारी लेईने जागल वध्वानु छे तो ए नियती नों उकेल कोई न थी होतो ते येमनी घणी वारताओं मा अपन ने देखवा मलशे तो ये येमनी विजी वारताओं ना पण गणा उल्लेखो करी शकायम चे दलालनी वारताओं मा सं जूजुवा आके ये बदी वारता हो एकदम सफाइदार वारता हो तरीके लखायली होवा चाता इतली प्रभावक नथी उत्तरा वारता छे उत्तरा येमनों आम तो पहलो संगरा अने उत्तरा वारता छे येमा उत्तरा छे ते ए वारता पन आजे आपनने गणी प्रस्तुत लागे रुपालिस्त्री छे उत्रा यूपती अने अनेक पुरुषोनी कामुक द्रुष्टी थी ए हेरान परेशान छे एमाथी बचवा माटे थाईने ए श्रिधर जोडे लगन करे छे ने उँ माने छे के श्रिधर एने साचवशन एने रक्षा कर छे शरूमा ए बदू बने लगने गरू पर दिवेदिमे श्रिधर पण एना उपर प्रभूत्व वगवा मागे छे एने कईंसे अने ए श्रिधर माही पंछुटी जई स्विकार भी पढ़ शे, समझदारी हशे त्यां कदाच एटलू बदू बेठवानू नहीं आवे, पड़ मोनोटोनी छे, जीवन छे, ए रीते चाले छे, कि आजे बदू बराबर लागतू होए, ए थोड़ा वर्शों पछे आपने बराबर नाथी लागतू है, एक वित्ता ह होए विजी वस्तू होए नाथी एक कंट्रालवान अनुपव थायें। तो ये वारतामा येमने ये संदर्वे वात करियें। येवी अमनी विजी वारतावन उल्लेक पण करी शे, काई पन हूँ, अवे येमनी नवलकताना संदर्वमा आऊं। कि धिमू अने विभा उमान येमा जनती दलाल किटले कंशे, पोताना अंगत नी वात करे छे, येमनी एटला तटस्त तो होए जेम, पन येमनी येमनो अंगत अनुभव प्रेम विशे ना येमना विचारो, अजादीनू अंदोलन येना संदर्वोई बदी वस्तू हो येमा छे, अने ए जाने धिमन्त येमा दलालनू एक स्वरूप आपड़े जोही शक्ये, एटले एमा अंगत अचे, पादरना तिरत्मा बिन अंगत अचे, पादरना तिरत्मा ये वस्तू जेवी छे के ये तटस्त रही ने येने निर्खे चे ने येनू निरूपन करे छे, दिमुआने विभानी वार्ता वार्ता जेवी एमा ओच उपड़े टलो उल्लेक करिये के वार्ता नवलकता शरूत आई चे, तो एवकत विभानी अवसान थाई चूक्यू छे, अने एरीते शरूत आई चे के विभानी अवसान थाई ये माटे, आसपास नो संदर्भ एम के चे के ये माटे धीमु जहां तो नथी, ये इम थाई चे के ना नband वँए, मन क्या जवाबदार शूू। अने फची हे जाने, एनी केफियत आपतो हुए, पोता नो बचार नहीं, पड़ पड केफियत आपतो है, के आवी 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 परिस्तितिति मा हमाम बनी हैं। अने बदा कैफियत आपतो होए संदर्व पर पण बच्चे विभाने माड़ा होए विभानों संदर्व होए यह आउतो होए तिलू भावी अने अनो पति ए लोकों पण एवु इच्छे छे का बन्ने जन लगन करें कथा पछी शरू थाई छे का शू बन्यू तू है अने बन अन्दोलन मा जोडावानू जेल मा जवानू एटले चार वस्तू एक कहे छे एक वकत जाने भाषण आपतो हो ए में धिमू विभाने चार वस्तू कहे छे एक साथे पाच साथ वाक्यों मां बोली दे छे के जू उंके एम लगन न करी शकू एम तो एक के छे के लगन जीवन नो आर्थीक बोज उपाड़ी शकू एवी मारी कोई त्रेवड न थी ह 겁니다 मैं मारा जीवन नो एक चोक्कस्त दोरण नक्की कर्यू छे इदोरण थी उह समादान न करी शकू त्रिजी वात एक कहे छे कि उह लगन करू तो मारी जे देश प्रेमनोå मारा कामनो नू मार्योमीशन छे एमा हु समादान न करू याने जोखम था है इटला माटे पणू ना करू अने चोथू केछे तेया अगत्यनुचे ये पण एटलूज के एम केछे कि लगन करवा जेटलो उमलको येवो उत्सा के विमारी कोई वृत्ती ना थिये अने तेम छता बने चे तो एज के जे माना सेम केछे के प्रेम करवा जेटलो मारो उमलको के उत्साह न थि ए विभा थी खेंचाई चे तो खरो एक तबक को तो एवो आवे चे के जेल माँ छे अने विभा विशे विचारता विचारता एने एम लागे चे के बहुत मुश्केल विभा एउँ अनुभवती आशे के जाने में एने कुवामा उतार याने दोरुडुक आपतो हो एउँ लागे तो एने थाएचे के निर्णाई करी ने जेलमा जोईने लगन करी लईयें थाएचे अल्बद पची थतू न थियां विभा तो एने बहु मोगत पणे अपने यू थाए के एने केटलू बदू बेटू बेटू छे विभा ए विभानू पात्र ये पोते पोता निवाद तो बहु ओची केछे अने चता अपने अनुबव थाएचे के अना मस ने चे सवहार्द चे अटलू बदू धारिये चे हम एले मेजरे पहली वखते वाची अने वखते शरत बाबू बात तो तो मने यू लागेलू के आ विभा चे ये शरत बाबू नी नाही का चे यू लागें वो आँख भिनी थाई जा एवी एक स्तीती अने पछी वीमार पड़े अने लगननी एक स्तीती पे लिए आवे पड़े ये पछी तो ना कहे चे हम अने थी विभानू अवसान थाई चे तो एक बाजु उर्मी छे यें, पड़ उर्मी शिल्ता न थियें अने नवलकथा आम प्रेमनी कथा ये न थि बनती अने विजी बाजु आम जो वाजी ये तो अंदलोनों नी अने वधिवात होवा छता ये नवलकथा कोई शु कैशु राष्ट्रिय संदर्बनी नवलकथा पन न थि बनती है ये दलाल नी ये नवलकथा मा दोलाईमान स्तीती जे नायक नी दोलाईमान स्तीती चे ये दोलाईमान स्तीती नू गणू बदू आलेखन चे ये नवल कथा नी कदा चेटली चुस्ती नथी चेटली पादर ना तीरत नीचे हैं पादर ना तीरत मा बनने वस्तु हो छे ये तमने सुगम पढ़ लागे ये ले के समझा है जल्दी ये भी छे दिमु अने विभामा तमारे घणी वकत हैं थाएक थोड़ू पाचा जैने फरीवाजची है पाचा थोड़ा पाना जोया पाची अने प्रस्तार पन प्रमाण मा त्रणसो पाना त्रणसो पाना जितनी लाबी नवल कथा चे गटना प्रसंगो थोड़ा आकें पड़ एमाती कितला गाली शेका एवी वातों पड़ेमा आवी छेम अने एना कारणे पिलो जाखो प्रवा से गणी वकते पातलों पड़ तो आपने दिमू अने विबामा देखाएम पड़ मुड वात तो प्रहिमश्येक दिमू आपने विबाम पीडा प्रहिम नती अने पिलो प्राणे प्रहिम नती होतों जो मन्या उठाई छे तो वीभा के ट्लू वेठाई छे हूँ पादर ना तीरत मा आम जो आजी ये तो ही 42 ना अंदोलन नी भूमी का आयमा छे एक ना नकडू गाम छे रेल्वे स्टेशन छे अनि गामना लोको ने उठाई ने को रोज समाचार आवे छे के आ गामना लोको य आम करियू आलोको आंदोलन मा जोड़ाया आब दू बनियू येनू नाट्टे रूपांतर में हर्टी सिंग मा जोए लू एक वखत है अने उमानों चुके इला बेन ने ये लोको बदाये करे लू अने उए वखत आमदाद आवे लो तो में येनू नाट्टे रूपांतर इटले मने इव अधर समझाये लू तरत आजे में तो गामना लोको ने थाई छे के आपड़े पड़ कशु करवू जोई है इटले उतावडा बनियने अने कशु करी बताऊ चाजा दीना अंदोलन मा इटले लोको गामना अने रेलवे मां सामान जाए छे आवे छे साइनी क पूलीस आवे छे जाए छे लोकों ने थाई छे किया रेलवे स्टेशन ने बाड़ी मुख्य तो के हुए यह यह लोको रेलवे स्टेशन ने सडगा भी देछे अने पछी जे जुलम एमना उपर थाई छे ए जुलम एमा निर्दोष्ट लोकों ने पन मार पड़े छे खुकमी सत्ता अने भास्तना ये बनने नो बहु वर्वो अनुबहु गामना लोकों ने थाई छे रेलवे नो डबबो छे डबबा मा लोकों ने भरीने पड़े मना पर जुलम करवा मा आवे छे अने पछी बदाने कैद थाई और पछी फोजदार एक वस्तू के छे जे पह लाँचा अपो येम तो आपने जे लोको लाँचा अप हैम ने छोड़ी देहे धिमेदी में हम अने न तो पछी गाममा एक वकील छे ते और एक व्यपारी छे ए एनो गेलाव लवा मागे छे ने रोकों एक केऊं पईसा आप इशने विजो केऊं तमारो केस लड़िश। अने एम करीने एलो को केवी रित्याखी वस्तु गोठवे चेने थुड़ाक लोको छूटा थता जायें। अने लाचा पीने छूटवू न थियें। पड़ पेला लोक एक पछेक छूटता जायें। अने छिवटे लाच लिधा वगर पण जगदिश जगूने मुक्त करवा मां आवे चें। इवी रित्य तमेने एक नवलकथामा रूपान तरीत करो छो। इनवलकथामा रूपान तरीत करीने मुक्या छे। एमा आवता संवादोनी भाषा, एमा आवता वर्णनोनी भाषा, पेला मां लागणी ना संदर्मां विभाके दिमुनी जे भाषा, एमना मुखमा मुकायेली भाषा जे छे। के वर्णनों छे, इलागणी नी भूमी काये, बराबर छे, अहीं तर्क नी भूमी काये आखी वस्तु आलेखाई छे, दलालनू गद्य, हाँ कृतियों मा तमने अनुभव आए, पन वार्ताओं मा एक गद्यनों एहो अनुभव, अपन ने बो ओची वकत थाए, जे जयन्त खत्री नी वार्ताओं मा तमने गद्यनों अनुभव थाए, जेयन्त खत्री एकली वार्ताओं लखी ने मुटा गद्यकार छे, दलाल वार्ताओं ने नवल कथा लख्या पशी पन इटला मुटा गद्यकार ना थी, यहो अपड़ के हो पड़े, उमानू छो के अईउं तर ना थी, चुझा टेंड़े ने वार्ताओं लख्या उनुट अप्सोन अकारेक्रम नी जान चेके गुझराती नंग्रेजी अखबारो ली तितमाम अखबार तंत्री शी यह डिपोर्टर शी फोटोग्राफर शी यह जोनो खुब खुब आबर चाओं व्यावस्ता चे अनने याप्शो, आबार.